हर्याना विदान सभा चुनाव में जिसदन का इंतजार था वो आखिरकार आज आई ही गया है मद्दान को लेकर पोलिंग बूट्स पर लोग पहुँचने शुरू हो चुके हैं अपना वोट कास्ट करने के लिए अपने मत का प्रयोग करने के लिए और आज EVM में तमाम जो कैंडिडेट्स हैं प्रत्याशी हैं उनकी किसमत का फैसला जो है वो कैद हो जाएगा इस वक्त आप देख सकते हैं काल का विधान सभा से जो भारती जुनता पार्टी की प्रत्याशी है शक्तिरानी शर्मा वो भी निकल कर बूतों का दौरा कर रहे हैं बूत पे किस तरह की विवस्थाएं हैं उसका जायजा लेती हुए नजर आ रहे हैं सीधे उनसे बातचीत करते हैं मैम पिछले एक महीने से लगबग मेहनत की जा रही थी फील्ड पर थे सड़कों पर उत्रह हुए थे और आखिरकार जो डिसिजन मेकिंग का दिन है वो आ चुका है किस तरह की हलचल है किस तरह की फीलिंग है क्या उमीद है बहुत अच्छी उमीद है और लोग घर से निकल के आ रहे हैं वो डालने के लिए काफी सारे लोग सुबह सुबह आए हैं बहुत खुशी हुई कि मैं जिस पहले बूत पे गई हूँ तो विदिन 15 मिनिट बीस वोटें और जा चुकी थी तो खुशी हुई देखके कि भी ल आपने आज क्योंकि बहुत इंपॉर्टन दिन है तो आज की शुरुआत आपने मांकालिका के अश्रवाद के साथ की थी जी हां मैं सुबह साड़े पांच बजे मांकालिका मंदर गई थी और आश्रवाद लेके पूजा अर्चना करके तब मैंने अपना दिन शुरू किया मैम जिस तरह से लोगों का काफी समर्थन तो आपको प्रचार के दौरान मिलनी रहा था लेकिन एक होता है बींग कैंडिडेट किस तरह की रात में हल चल रही क्या दिमाग में चल रहा है और सबसे बड़ी बात है कि मद्दाताओं से आप इस वक्त क्या अपील करना चाहेंगे कोई हल चल नहीं थी बहुत मन शान्त है और बहुत विश्वास है मद्दाताओं से मैं कहना चाहती हूं कि उनका अधिकार है वोट करने का उनको अपना वोट जाया नहीं जाना चाहिए बहार निकल के वोट जरूर करना चाहिए बूत पर विवस्थाएं ठीक है कारेकरताओं के साथ आपने बातचीत की है यहां बहुत ठीक है विवस्था बिलकूर ठीक चल रही है अभी आप जाएंगी और भी आगे क्या रहेगा आपका और भी बूतों का दौरा करेगा हां सब बूतों पर जाओंगी हर एक बूत कि मद्दाता जो है वो अपने घरों से निकले और वोट कास्ट करें कैमरा परसन अम्मित के साथ साक्षी शर्मा इंडिया नियूस हर्याना कालका